Hello friends, welcome my YouTube channel. आप देख रहे हैं pushp k process और मैं हूं पुष्प। फ्रेंड, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पे बात हो रही है railway ALP technician cut off के बारे में। तो assistant loco pilot cut off क्या रह सकती है cbt2 के लिए, तो उसी के बारे में बात कर लेंगे इस वीडियो में। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 18 फरवरी को उसका आंसर की जो वो रिलीज कर दिया गया है और objection लगाने का समय भी अब ख़त्म हो चुका है। तो ऐसे में अब एक चांस है तो वो है normalization का, जिससे आपके अंक जो है वो बढ़ सकते हैं। ये लास्ट चांस है रिजल्ट आने के पहले। तो अगर आपके अंक आंसर की में 40 से 50 के बीच में आ रहे हैं तो आपको कितना चांस रहेगा क्वालिफाई कर जाने के लिए, आगे स्टेज के लिए, साइको के लिए या आने वाले अगले स्टेज के लिए। तो 40 से 50 के बीच में अगर आपके अंक आ चुके हैं तो आपको यहाँ पे कितने चांस रहेंगे नौकरी मिलने की। और यहाँ पे सारे प्रोसेस की बात कर ले साइको के, तो वो अप्रैल तक सारा आपका ख़त्म हो जाएगा। और cbt2 result आपका कब तक आ जाएगा उसके बारे में बात कर लेंगे। तो अगर आपने एग्जाम दिया तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड, ताकि मैं आपको अच्छे से बता पाऊँ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, नए विजिट किया और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। यहाँ पे बात हो रही है RRB ALP cbt2 cut off के बारे में। तो जैसा कि आप जानते हैं इसका जो आंसर की वो आ चुका है। तो ऐसे में आंसर की के द्वारा आप अनुमान लगा सकते हैं कि कट ऑफ कितना जा सकता है। ये मैं आपको Expected cutoff बता रहा हूँ। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, अगर आपके अंक 40 से 50 के बीच में आ रहे हैं तो आपको जो चांस है वो 75 से लेकर के 100% तक चांस है कि आपका selection जो है वो साइको के लिए हो जाए, आने वाले अगले स्टेज साइको के लिए आपका हो जाए। क्योंकि बहुत जगह लिखा गया कि 8 गुना आपको साइको के लिए बुलाया जाएगा, तो ऐसे में चांस बन सकता है। अगर आपके अंक जो वो 40 से 50 के बीच में आ रहे हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो 75 से 100% चांस है कि आपका selection जो है वो साइको टेस्ट के लिए हो जाए। तो मैं 75% से इसलिए 100% बोल रहा हूँ क्योंकि अगर किसी के अंक 40 है या 41 है तो उसके चांसेस जो है वहाँ पे 75% रहेंगे। और जिनके अंक जो है वो 49 है, 48 है, उनके चांसेस जो है वो 95%, 100% उनके चांस रहेंगे selection हो जाने करके। तो इसी तरह से ये जो परसेंटेज होगा ये आपका वेरी करता जाएगा 41 से लेकर के 50 तक, यानी कि 42, 45, 50, 40, 45, 47 तक, ये तो सारे आपके वेरी करते जाएंगे। उसी तरह से आपके चांसेस जो वो बढ़ते चल जाएंगे। तो आपके जितने अधिक नंबर होंगे आपके चांस उतने ज़्यादा हो जाएंगे आगे आने वाले स्टेज में selection हो जाने के लिए। तो ओबीसी की बात कर ले तो ओबीसी में यहाँ पे आपको 80 से 100% चांस आपका selection हो जाने का।
इसमें भी वही बात है फ्रेंड, सेम बात है कि अगर आपका अंक 40 है, 41 है तो आपको यहाँ पे 80 परसेंट चांस है कि आपका selection जो अगले स्टेज साइको के लिए हो जाए। अगर आपका अंक जो 48, 47 आ रहा है तो आपको 95, 97 परसेंट चांस है कि पूरी उम्मीद ही है कि आपका selection जो वो आने वाले स्टेज में हो जाए, क्योंकि आठ गुना यहाँ पे साइको टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है। अगर ऐसा होता है तो बहुत ही अच्छी बात है, तो साइको कट ऑफ फिर कम देखने को मिल सकता है। एससी की बात कर ले तो एससी की यहाँ पे 85 परसेंट से लेकर के 100 परसेंट चांस है, यानी कि जिसके नंबर भी 40 है, 41 है, वो भी क्या हो सकते हैं, क्वालिफाई हो सकते हैं। 85 परसेंट चांस इनको भी है, जिनके नंबर 80, 41, 40, 40 आ रहे हैं उनको भी पचासी परसेंट चांस है एससी कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं तो वो भी साइको टेस्ट के लिए जो है वो क्वालिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे वो बहुत बहुत उम्मीद है। यहाँ पे अगर आपका अंक एससी से है, आप अगर आपका अंक 45 प्लस है तो आपको बहुत बहुत उम्मीद है कि आपका selection जो यहाँ पर हो जाए। और यहाँ पे एसटी की बात कर ले तो एसटी के यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके अंक 40 प्लस आ रहे हैं, आप 40 से लेकर के 50 के बीच में है तो यहाँ पे आपका चांस जो है मैं आपको बता दूँ 95 परसेंट से लेकर के 100 परसेंट चांस है कि आपका selection जो है वो हो जाए। 95 परसेंट से लेकर के 100 परसेंट आपका चांस है यहाँ पे selection हो जाए। अगर आपका अंक 40 भी है तो आपको 95 परसेंट चांस है, यानी कि एक तरह से देखें तो पूरी उम्मीद है आपको कि यहाँ पे selection जो है वो आपका हो जाए। 40 है या 41 है तो आपको 95 परसेंट या 100 परसेंट भी कह सकते हो कि आपकी पूरी उम्मीद है कि आपका selection जो यहाँ पे हो जाए अगर आपका 40 प्लस स्कोर आ रहा है। क्योंकि इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि प्रो रेटेड मार्क भी आपको अभी दिया जाएगा, जो कि आपको अभी नहीं दिया गया है। प्रो रेटेड मार्क इसलिए दिया जाता है क्योंकि objection जो लगाया जाता है और कुछ आंसर जो इनकरेक्ट रहते हैं या क्वेश्चन इनकरेक्ट रहते हैं तो उन दोनों को मिला करके प्रो रेटेड मार्क दिया जाता है, जैसा कि ग्रुप डी में रिजल्ट में आपने देखा होगा कि दिया गया था। तो दो से तीन नंबर आपको प्रो रेटेड मार्क मिल जाता है, जो कि आप एक बोनस की तरह पे कह सकते हो। अगर आपने objection लगाया है तो आपको फिर ज़्यादा अंक भी यहाँ पे मिल सकते हैं, चार से पाँच नंबर भी मिल सकते हैं। तो ये तो बात होगी प्रो रेटेड मार्क की। तो अब बात कर ले normalization की। तो normalization में आपको प्रो रेटेड के मार्क जो प्रोसेस होता है वो होता है normalization का। तो normalization में आपको छः से सोलह अंक तक बढ़ सकते हैं। तो छः से सोलह अंक तक अगर आपको अंक बढ़ जाते हैं तो आपका अंक जो है वो फिफ्टी प्लस आराम से हो जाता है। अगर आपके अंक चालीस है, इकतालीस है तो आपको आराम से फिफ्टी प्लस अंक यहाँ पे हो जाएगा और आपके selection हो जाने का यहाँ पे पूरा पूरा चांस यहाँ पे बन जाएगा। तो यही कुछ बातें थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। तो I hope video आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना, ताकि जो लोग भी जिनके अंक 40 से 50 के बीच में वेरी कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, तो उनको यहाँ पता लग जाए कि उनको कितना परसेंट चांस है selection हो जाने का। और यहाँ पर मैं एसटी के लिए तो कंफर्म तौर पर कह रहा हूँ कि लगभग सभी का लगभग सभी का selection जो है वो यहाँ पे हो जाएगा और उनके अंक 40 से 50 के बीच में आ रहे हैं। तो और जनरल में है तो थोड़ी सी यहाँ पे चांस कम रहेंगे, चालीस इकतालीस अगर है, बयालीस है तो थोड़ा बहुत चांस यहाँ पे कम रहेगा, लेकिन वहाँ उनका भी सिलेक्शन हो सकता है अगर उन्होंने hard shift में पेपर दिया होगा। तो अगर hard shift में पेपर दिया हो और अगर अंक चालीस इकतालीस आ रहे हैं तो आराम से उनका भी सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा फ्रेंड। और यहाँ पे वेटिंग लिस्ट की बात कर ले तो वेटिंग लिस्ट यहाँ पे रोल कब आता है, जब कोई ज्वाइनिंग नहीं करता है ज्वाइनिंग के समय, तो फिर वेटिंग लिस्ट का यहाँ पे अहम रोल हो जाता है। हालांकि वेटिंग लिस्ट के बारे में रेलवे ने कुछ भी नहीं कहा है कि वेटिंग लिस्ट से लोगों को बुलाया जाएगा, उनका सिलेक्शन करवाया जाएगा, ऐसा कोई भी ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं है। ये सिर्फ मीडिया की तरफ से बातें कही जा रही है कि वेटिंग लिस्ट का भी प्रावधान जो है वो रेलवे की तरफ से होगा, लेकिन ऐसा कोई भी बात नहीं है। तो बस फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो की जानकारी चाहिए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको पता लग जाए कि कितना परसेंट चांस है जनरल ओबीसी एसटी एससी वालों के लिए। तो ठीक है फ्रेंड, बस मिलते हैं अब अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ।